दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका भी post office में सुकन्य समर्दी account है तो आप किस तरह से घर बटे ही अपने mobile के दोरा अपना सुकन्य समर्दी account का mini statement किस तरह से check कर सकते हो यानि आप किस तरह से चेक कर सकते हो कि आपने जो है इसमें कब कब कितने रूपे जो है इसमें डाले हैं सुकन्या समर्दी अकाउंट में तो मैं सुकन्या समर्दी अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट चेक करने का जो है complete procedure बताऊंगा तो वीडियो को सुरू से लेके लाश्ट तक देख के आप भी जो है अपने सुकन्या समर्दी अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट जो है इस तरह से इजली चेक करें तो इसके लिए आप बने रहे हैं आपके अपने यूटूब चेनल टेक यादव के साथ सुकन्या समर्दी अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट चेक करने के लिए आप जो भी ब्राउजर यूज कर रहे है चाहे आपके पास phone हो या फिलेपटोफ हो इसमें आप जो भी ब्राउजर यूज कर रहे हैं सबसे पहले आपको अपनेencer का सर्च बोक्स को उपन करने के बाद आपको इसके search box में type कर लेना है इंडिया post payments bank ये भी post office का here bank होता है तो आपको सबसे पहले же search box में इंडिया post payment bank को type कर करके इसको search कर लेना है जैसे आप इसको search करोगे इंडिया post payment bank की जो website है वो खुल के आपके सामने शयो हो जाएगी अभी इस तरह सा वेबसाइट का पेज आपके सामने खुलकेशियो हो जाएगा अभी हमारे को क्या करना है कि इस पेज को उपर की तरफ स्क्रोल करना हूं तो जैसे ही आप उपर की तरफ स्क्रोल करोगे इसमें इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक की जो एक सर्विस का ओप्सन आ जाएगा वहाँ पर जाके और हमारे को किलिक कर देना है तो आपको पेज को जो है उपर की तरफ जो है इसक्रोल करते रहना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ओप्सन आपको मिल जाएगा service through IPPB इंडिया पोस्ट तो ये जो option है इस option के उपर हमारे को click कर देना है जैसे ही मैं इस option के उपर click करूँगा click करते ही जो है next page जो है हमारे सामने कुल के show हो जाएगा तो फिर जो है इस तरह से next page हमारे सामने कुल के show हो जाएगा इसमें आप देख सकते हो service through IPPB का option है इसमें दो option दे रके हैं तो इसमें जो नीचे वाड़े option दे रके हैं POSB payments using IPPB जो नीचे वाड़ा option है इसके उपर आप जैसे ही click करते ही जो है आप एक next page में चले जाओगे और वो next page का interface आपके सामने इस तरह से खुल के show हो जाएगा तो इस तरह से आपके सामने next page show हो जाएगा इस page को आपको उपर की तरफ scroll करना है इसमें जो three line बनी वी है three line के उपर आपको click कर देना जैसे three line के option के उपर आप click करोगे इसमें कई सारे option आपके सामने कुल के स्यों हो जाएंगे, तो इसमें एक payments का option है, payments वाले option के उपर हमारे को click कर देना, जैसे मैं payments वाले option के उपर click करूँगा, इसमें फिर कई option आजाएंगे, जैसे bill payment, fund transfer, direct benefit transfer, तो इसमें एक option मिल जाएगा, DOP product payment, जो DOP product payment का जो option है, इसके उपर हमारे को click करना है, जैसे मैं DOP प्रोड़क्ट पेमेंट के ओप्शन के ओपर किलिक करूँगा, किलिक करते ही फिर जो है इस तरह का website का interface आ जाएगा, इसमें आप देख सकते हो एक option दिया है, क्लिक here for POSB सेवा e-passbook का ये जो option है, इसके ओपर हमारे को किलिक कर देना है, तो ये जो option है, इसके ओपर मैं जैसे ही किलिक करूँगा, किलिक करते ही फिर इस तरह का जो है एक link आएगा, इसके हो हमारे को ok कर देना है, तो मैं इसको ok कर देता हूँ, ok करते ही next page हमारे सामने जो है इस तरह का खुलके show हो जाएगा, तो इसमें आपको क्या करना, सबसे पहले login होना है, login होने के लिए आपको अपना mobile नमर और जो नीचे capcha दिया हुआ है, वो capcha वाले box में आपको capcha डाल देना है, और capcha डालने के बाद नीचे जो login का option दिया हुआ है, वो आपको इसमें login हो जाना है, तो मैं मेरा मोबाइल नमर डाल देता हूँ और जो केपचा दिया हूँ वो केपचा में केपचा वाले बोस में इंटर करके और लोगिन हो जाता हूँ जैसे आप लोगिन हो जाओगे आपने जो मोबाइल नमर इसमें इंटर किया है उसके उपर एक OTP चैली जाएगी 6 डिजिट की तो वो OTP आपको डालना है और OTP डालने के बाद नीचे जो सम्मिट का ओप्शन दिया हूँ है आपको इसको सम्मिट कर देना है तो मैंने OTP डाल कर देना है तो जैसे हम क्लिक हेर के ओप्शन के ऊपर किलिक करूंगा किलिक करते ही आप देख सकते हो इस तरह का इंटरफेस आजाएगा इसकी नाम अकाउंट नमर रजिस्टर मोबाइल नमर इंटर केपचा और कंटिउन्यू कर देना है तो इसकी नाम में जाके आपको क् करना सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हो कि आप घर बेटे ही पोस्ट आपिस की아िज कोजित MIS और Senior Citizen Saving Scheme PPF और SSA यानि सुकर्ण्या समर्दी नेशलन सेविंग सैटिफिकेट किसान विकास पत्तर यह जो पोस्ट ओपिस की जो कीम् got कृण्या और स्मर्दी नेशलन और कोई चुकर्ण्या समर्दी अकाउंट का टाउन्व है गरकर भालाे सिटफिकेटर णावा है वो केपचा आपको जो केपचा वड़ा बोक्स बनावा है इंटर केपचा का उसमें आपको ये केपचा डालके और इसको जो है continue कर देना है तो दोस्तो इस तरह से आप जो है post office की किसी भी scheme का जो है mini statement जो है इस तरह से जो है easily पता कर सकते हो चाए सुकन्या समर्दी योजना हो चाए PPF हो चाए कुछ भी हो तो इस तरह से आपड़ी ही आसानी से जो है पता कर सकते हो मैंने जो है इसको continue कर दिया है continue करने के बाद paste loading वोने थोड़ सा time लगेगा फिर आपके register mobile नमर प्रेक OTP चली जाएगी 6 digit की वो OTP आपको OTP वाले box में जो है इंटर करना है और इंटर करने के बाद में नीचे जो verify का option दियावा है आपको verify के option पर click कर देना है देख सकते हो दोस्तों दो option आगए balance inquiry करना है तो first वाला या फिर आपको MINI statement जाना है तो second वाले option के उपर click कर देना है तो मेरे को MINI statement पता करना है तो MINI statement के option के उपर इसमें किलिक कर देता हूँ जैसे ही आप किलिक करोगे इस तरह का mini statement का page आपके सामने खुल के स्यो हो जाएगा page को उपर की तरफ स्क्रोल करके और आप जो है पूरा आप देख सकते हो कि आपने कब जो है इसमें पैसे deposit की हैं किस से पैसे deposit की हैं और कितने रुपए जो है इसमें deposit की हैं उपर दोस्तों एक download का option दिया हुआ है download वाले option के उपर आप जो है किलिक करके और जो है अपने mini statement को download भी कर सकते हो मैंने download के option पर किलिक कर दिया है जैसे ही मैं किलिक करूँगा फिर जो है interest मिला है तो वो interest भी यहाँ पर आप देख सकते हो कि interest भी मेरे को मिला है तो वो interest भी यहाँ पर जो है show कर देगा तो इस तरह से दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से जो है अपने सुकन या समर्दी account का जो है mini statement देख सकते हो वीडियो करें कोई बी क्या लिए विडियो क्यों घंड़ाb